हेलो बच्छा बार्टी कैसे आपसाब बढ़ियां होंगे और बहुत अच्छे से प्राइब कर रहे हुई तो बच्छे आज का टॉपिक है वह हमारा है सिग्मा और पाई बॉन को कैपूलेट कैसे करते हैं पहले हम सेखेंगे सिग्मा और पाई संथ होते क्या हैं तुकर बंते कैसे हैं और इनकी पढ़ने के लिए हम पढ़ रहे हैं वो पढ़ने हमें आपको पता होगा तो यह जानने के पहले हम जानेंगे की बंते हैं सिंसे और नमसर अपनुप बसने कर दो आपने नहीं पढ़ा है और पढ़ास वहाइगा तो आपने रेखा होगा कि आपके OORBITAL जो है वह फोर टाइप की OORBITAL होते है S ORBITAL P ORBITAL, DORBITAL, and F ORBITAL S, P, D, F. ठीक है? आपका जो बच्चे S होता है वो क्या होता है? SPARICAL IN SHAPE होता है? SPARICAL मतलब GOLA यह रो ठीक है बच्चे? आपका जो P होता है बच्चे वो DUMBLE SHAPE होता है? क्या सो हता है? यह होता है डबल डमबल क्या दमबल अब्ल दमबल मतलब आ ऑठाहे जा के नहीं अधोथीम गौत है सबस्तिधियो श्रीक्टिर हे अहां के नहीं साहीं तुल शबस्त्र cauliflower करते है यह डंबल भाव है यह Keith लिए ME यह मैं यह से पर देन होओ विल्वाइब अब हमारे लिए खुसी की बात यह हम जो यह पड़ रहे हैं वह कार्बन कंपाउंड का निकालने के लिए पड़ रहे हैं लुग Paco 각 छेंगे ता बच्चे और इन न वाल्व है Consulted आन वाई drugs वाह इन 10 अउर प्रें नहीं उसका शेप शेप की खास परफ नहीं पड़ता है कार्बन की बात करें चेकर है यह मारा ओता सप्रेकल और पी ओता है हमारा दंबल अब यह तो हो गई बात कि orbitals क्या होते हैं अब बात आती है कि जब यह orbitals combine करते हैं तो कैसे combine करते हैं मतलब पहली बात है कि orbitals क्या होते हैं यह हमने बात कर ली orbitals क्या होते हैं अब हम दूसरी बात करेंगे कैसे combine होते हैं कैसे combine होते हैं क्योंकि किनके कम माइन होने से ही कम्मिनेशन से ही हम बात करेंगे कि सिगमा और पाइगान का फॉर्मेशन होता है ठीक है तो एक बाइस का स्क्रीशॉट ले लो मैं से अटा के बात करते हूं कि कैसे कम्माइन होते हैं तो बच्चे जब बात करेंगे हम कैसे कम्माइन होंगे तो करें अभी मैसमझाओंगी head-n diye या इसी कोई head-to-head overlapping बोलते हैं इसी को क्लिण किनारे से कुने से तो पहले समझेंगे कि head on overlapping क्या होती है और side-wise overlapping क्या होती है तो बच्चे मान के चलो मैं कुछ चीचे ले रहे हूं तो यह कुछ-कुछ ऐसे मतलब यह सीधी लाइन है और यहां पर ऐसे डंबल से और मैं s-orbital के लिए ले रहे हूं यह इस पैरिकल वाली बॉल यह हमारे पी वाले और यह हमारा एस वाले अब क्योंकि इसमें मैं head और टो नहीं बता सकती है है इसका head कहा है और ट यह सक्छा है क्योंकि यह बूल का रहा okay मानना यह कहीं भी कि अबनो इसका head है और यह बाकी नहीं कहीं कि इसका head को यह जब है वालाobile और यह वाले से preparing अस्वालवल्प्रेश्क बोलते हैं head to head overlapping या head on overlapping ये मैं बात करे हूँ P orbital की, जब P orbital का head इस वाले P orbital के head से ऐसे क्या करता है overlap करता है तो इसे बोलते है head on overlapping या head to head overlapping similarly ये ऐसे है और ये भी ऐसे, मतलब अभी क्या है side में है, क्या है side में जब ये ऐसे side से overlap करें side से overlap करें तो इसे बोलते हैं, बच्चे, sidewise overlapping, ये head to head overlapping, ये sidewise overlapping, head, side, head, side, ठीके बात, ये तो गई P orbital की बात, अब मैं बात करूँगी S orbital की, तो देखो, इसका तो कोई head है नहीं, बट इसका तो है, तो क्यों करते हैं, जब ये वाला इससे ऐसे overlap करता है, ये वाला से, ऐसे overlap करता है, तो हम उसे बोलते हैं, head on overlapping, क्या बोलते हैं, head on overlapping, और अगर S, S से ही combine करेगा, तो भी हम उसे बोल देते हैं, कि head on overlapping, क्योंकि दिखता नहीं है, लेकिन हम sidewise नहीं बोलते हैं, प्रॉपर ऐसे orientation होता है, दो balls का ऐसे करके, तो S और S को भी हम बोल देते हैं, कि क्या है, head on overlapping है, head sorry, head on overlapping है, तो ये head, ये sidewise, तो इस भी हाब पे बनेंगे, अगर ये ऐसे overlap करेंगे, तो मैं बोलूँगि, यने head on overlapping, और ये ऐसे करेंगे, तो ये बोलूँगि, मैं sidewise overlapping, अब होता क्या है, head on or side wayne से भच्चे जब भी कभी head on overlapping होगी तो यहां पर sigma bond का formation होगी हमेशा head on overlapping से sigma bond का formation होता है यही होगा और sidewise से क्या होगा बच्चे पाई bond का formation होगा किसका सब्सक्राइब का formation होगा पाई bond का formation होगा सब्सक्राइब करोंगी कि मुझे बता दो जरा कि सिग्म और पाई bond में strong bond कौन सा बनेगा अपनी दिमाग लगाओ जो भी हमने overlapping करवाई थी तो यह वाली overlapping ज्यादा अच्छी से होगी प्रॉपर्ली इसको बाइन करेगा मतलब तुम्हारी किसी के साथ understanding अच्छी है मतलब तुम्हारा कोई दोस्त है girlfriend boyfriend जो भी है है न दोस मान लूट सभी दोस होते है प्यार दोस्ती है तो क्या है कि अगर अच्छे सी यह आपकी बीच में communication है understanding अच्छी है तो आपका bond strong है कोई उसे easily आके नहीं तोड़ सकता है आप अज में बढ़िया बन रही है communication अच्छा है overlapping अच्छी बढ़िया एकदम तो आपको कोई तोड़ नहीं सकता जल्दी आके तो आप क्या बोलोगे की bond strong है पट मालो एक यह है और एक यह है इसमें कितना ही overlap पुपन है इन दोलों के बीच में क्या understanding को अच्छा नहीं है तो कोई भी आग के इसे तोड़ सकता है आराम से तोड़ सकता है है ना तो अगर यह ऐसी वाली overlapping है मतलब बनिया वाली understanding है तो यह bond क्या बनेगा बनेगा यह strong bond बनेगा ठीक है और यह वाला क्या बनेगा पाई बनेगा तो क्यों यह bond जल्दी टूट जाता है कि उस पर ज्यादा होता है जब आप थोड़ी एडवांस के मिस्ट्री पड़ोगे आरे और अर्गनिक वाली तो आप देखोगी जस चाहां पाई बॉंड है वहां बड़ी सारी रेक्शन्स हो रही है ऐसा होता कि मालो आपके यह पाई ब पैला हुआ रहता है तो किसी भी निकलोफाइल या किसी के लिए अटाक मारना आसान हो जाता है रियाक करना आसान हो जाता है क्योंकि इनका इलक्ट्रॉन क्लाउड ऐसे फैला होता है ठीक है हो सकता आपको अगर यह बास समझा रही तो बहुत अच्छी बात है ने तो आग क्या हो कैसे हो रहे हैंगे अगर यह बास समझा आई है कि क्या हो कैसे हो रहे हैंगे अगर हम बास समझेंगे कि S और P की कॉम्मिनेशन क्या क्या बन सकते हैं मतलब जो हमारे और बन रहे हैं सिग्म और पाई बॉंड वाले तो कैसे सिग्म और पाई बॉंड बनेंगे और क्या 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 कॉम्मिनेशन हो सकते हैं हमारे पास S और P के भी आप ठीक है तो एक पर तो अबमात करेंगे क्या क्या सकते हैं क्या क्या सुनूं पहला तो आपका बन सकता है कि कि एस से ही कंबाइंड हो जाए मैंने आपको बोला कि एस में आपको हैडवेट दिखेगा नहीं बट मान के चलो कि वह हैड से ही ओवरलाप हो रहे क्योंकि जब कुछ नहीं दिख रहा तो हम अपनी अच्छी वाली मालेंगे ना खराब चीज क्यों मालेंगे जब सोचना है त तो अच्छा सोचोगे तो अच्छा बनेगा है तो हम ने मालीया कि head से ओवरलाफ करके सिर्मा बना रहा होगा है है स्प्यरिकल जब कंद्ध हेंड स्प्य रहा वरलापिंग करें तो क्या करेंगा sigma bondi form करें करें है ना दूसरा combination बच्चे हो सकता है कि s p से combine करें मतलब s orbital जो है बच्चे p orbital से combine करें तो यह रहा आपका s orbital और यह रहा आपका p orbital में p ऐसे यह ऐसे ले रहे रहें एसे क्योंकि ऐसे लोगे तो sidewise करेगा headwise करवाना है तो head लेना पड़ेगा तो जब यह आपस में combine करेंगे बच्चे तो इसने क्या करी head on overlapping करी क्या कराईए head on overlapping करी ठीक है head on overlapping करी तो यह भी क्या बनेगा बच्चे sigma 1 बनेगा ठीक है अब जब तीसरा आएगा बात तो P और P का combination हो सकता है P और P का combination होता है अब P और P का combination दो तरीके से होगा कैसे दो तरीके से होगा या तो यह वाला combination होगा या यह वाला combination होगा या यह वाला combination होगा तो पहले हम यह वाले combination की बात कर लेते हैं तो यहां पर क्या हो जाएगा head on overlapping होगी इनके बीच में मतलब ऐसे यह और आपका यह तो head on overlapping से क्या बनेगा बच्छे sigma 1 का formation ही होगा 100% आते हैं फोर पे बात पीयों पी पिर करेंगे लेकिंश कैसे करेंगे मतलब यह अ कुछ आख करेंगé को कर रभाहितyeah का तो यह होए अब साईडवाहिक बनेगा पाइब करें यह तो होगे समझाई थी उसके बारे में होगे बात अब बते है कि मुझे बता दो कि इन में स्ट्रॉंग किया होगा मतलब कौन जादा स्ट्रॉंग कौन स्ट्रॉंग आपको यह तो मैंने बता दिया कि इस सिग्मा चाल गाईटों पाईबन अब यहां तो वच्छे तो तो अगर थीन कपल किया बात करो तो एक कपल ऐसा है जो दोनों ही वहां समझदार है सुलशेवे लोग हैं अब इसी बातें उनकी बीच की वांडिंग तोड़ी जाद आच चुगी क्योंकि उनकी सोच एक जैसी एक जैसे ठीक है अब यह तो होगे समझदार वाले लोग ठीक है तो इसको तो सखेंगे सबसे आगे तो अगर मैं PNP के सबसे स्ट्रॉंग सिग्माबॉंड PNP का उसके बाद हम बात करेंगे कि अगर यह समझदार है तो इन्हीं के जैसा कुछ यह भी है ठीक है और यह थोड़ा टाइप की लोग गोलगपा जैसे मूफ लागे बैठने वाली है ना तो क्या है यह अगर समझदार है और एक गोलग समझदार है तो क्या हो जाएगा दूसरा जो आएगा आपका S&P का सिग्मा कॉमिनेशन में वह स्ट्रॉंग ठीक है अब होई क्या तीसरी बात आती है दोरी थोड़े से फोड़े गोलगुपा है लेकिन प्यार महबद तो है बॉन्दिंग तो है तो बढ़िया है मतलब समझदार हो जैसे हो लेकिन वांडिंग ही अपस में बहुत लिमिटेड बॉन्धिंग बातचीत कम है तो क्या आहीं स्टोंग नेस की बात करो कि उनकी है तो बच्ची क्या हो जाएक आपका जो पी और पी का पाई बॉन्द तो यह हो गई कहानी stability order की stability order हो गया अब हम बोले पढ़ लिया सवभी सब्सक्राइब बनेगा और साइडवाइज तो सब्सक्राइब विकारी मानुह तीन सिग्मा भी जो दो समझदार लोग हैं जो एक जैसे लोग हैं हैड-on-overlapping बढ़िया तरीके से कर रहे हैं वह स्ट्रॉंग देन स्पी क्योंकि एक समझदार एक गुलगप्पा दूसरे दोरों गुलगप्पा तो तो यह तो होगी कहानी पुरी सिग्मा भात की अब बात करेंगे अपने मुद्धे पर आते हैं क्याकुलेशन आप सिग्मा भाइबन जो आपकी NCRT में कोशन दिए हैं और कमपेटिशन के पॉंट आप इस अगर आपको यह समझ आगे है तो बातों करने के पहले जो पर आपकी यह है कि अगर आपका कोई दौ आतम की बीच में पहला बॉंट बनता है तो पहला बॉंट हमेशा हमेशा सिग्मा बॉंट इ बनेंगा दूसरव तीसरा बंड वह bety deals होता है बनने वालाемся यह दो सी बात है двух ऑन्हें यह वालध यह यह कंदेन्स फॉर्म में यह माली डिया है ऐवां तो यह बात का बिल्कुल ध्यान रखोगे कि आपका जो फॉर्मिला है वो अच्छी अप उसे बाइन पॉर्मिले में लिखने चाहिए ठीक है अब बात करते हैं पहला क्या है बड़ा से अब जब आप इसके सिग्मा और पाइवन रखेंगे अच्छा आप एक साथ लेख सकते हैं ठीक है लेकिन एक्जाम में क्या होता है पची कभी कभी ऐसे पूछ देता है कि सिग्मा सीच बॉण कितने हैं टूटल सिग्मा बॉण कितना तो आपको सब तरीके से खेलना आना चा अगर एक्जाम में टूटल पुछता तो आप टूटल कर देना और अगर आपका क्लास 11 का टेस्ट होता है तो आपको अलगला करके लिखने पड़ेंगे ठीक है तो इसमें क्या है बच्छे सीच बॉंड नहीं है कि वाले बॉंड से रिप्रेजेंट कर देती हूं सीच वाल इसमें सीच बॉंड थे इसमें आप देखो इसमें सीच बॉंड बॉंड इसमें पाई सीड़ल बॉंड पर लेते हैं तो एक दोऊ के बीच में दूसरा बाई लेकिन पहला बॉंड तो क्या है तो डोटल स्वाइबेस & 1 he आप मूर्ख बनाने से डोखे इसको काम अच्छे सिकर अब count करते हैं पहले हमारा हमारा counting है वो CH वाला counting रहेगा then sigma CC वाला counting में रहेगा then pi वाले counting रहेगा pi में बात करेंगे अभी मैंने क्यों रोका इसे रुक क्या बात करते हैं CH वाली bond है 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 हमारे sigma CH bond है CC count करते हैं 1, 2, 3, 4 4 sigma CC bond है total कितने हो जाएंगे बच्चे 10 10 bond होगे हमारे sigma pi में आप लिखने को प्रूटल लिख सकते हो लेकिन लिखने का सही तरीका होता है कि एक जो pi M ने यहां से उठाया है मतलब C double bond C के बीच में कितना pi है आपका 1 pi 2 pi यहां मिलेंगे आपको एक sigma दूसरा भी pi होता है और तीसरा भी pi होता है sigma के लावा जो भी bond आएंगे वो pi होते है ठीक है C triple bond C से आपको 2 pi bond मिले यह ऐसे रेप्रेजेंट करोगे आप लोग तो टोटल pi bond कितने हैं आपके पास 10 sigma and 3 pi bond अगले आते हैं आपके फिफ्ट वाल एक्जामपल पर बेंजीन विचारा प्यारा सा जिसके hydrogen चुपे होगे होते हैं इन hydrogen को आपको दिखाना है क्योंकि इनको बिना दिखाए आप नहीं दिखेंगे मतलब कोश्ण गर्लत हो जाएं फिर नंबर नहीं आएंगे फिर गरवाले पेलेंगे तो आपने दिखेंगे तो बिचारे बेंजीन को दोस्त ना दे इसका लिख लें पिचारे hydrogen सिगमा सीच कितने काउंटक रो तो 1 2 3 4 5 6 क्या कारबन कितने मतलब कारंब कारंच मिचे करवन इस वाले के ऊपर विचात देखने में तो बड़ा सा एजामबल है लेकिन है सीधा सादा सा कुछ नहीं है कहता है मेरे दो-दो बॉंड चुपे हैं तो उनको दिखा दो तो बस तुम्हारा काम हो जाएगा तो जहां कहीं भी कमी होती है क्यों पूरा करता है आइडरोजन हैडरोजन में कहता है जहां जहां कमी रहें कर लेते हैं तो प्र कर दो चार लोुचने समया गलता है लोग से क्षाइट न सबस्सक्राहए 12-16-18 सपाइक जा सब्सक्राइब करें तो घैके तो वनकिन सब्सक्राब bombs अगसब्स कर रहे हैं लोग तो उपन का की नहीं लिखा तो यह दो के बाद भी हो सकता है क्योंकि यह हैं जी हैं जी की टोन इनके सम्मान इनको ऐसे लिखा जाता है अब आप देखोगे तो तीन बार्ण या से मिलेंगे आपको तीन से इसे इस वाले 7 8 सी एच कितने हैं 6 सिग्मा सी सी कितने 1 2 2 और सी ओ कितना है सिग्मा सी ओ वाले कितना है सी इंगल बाउंड वान यह तो हो गए आपके सिग्मा वाले तीन तीन चे शाथ 8 9 तो यह हो गए चे दुवाट एक नहों पाई कितना है पाई एक है सी डवल वाण वाला एक पाई कितना है दिवाट बाई साब इनकी कहानी भी पूरी होगी तो यह रहां को बढ़िया बढ़िया एक्जामपल मैंने ट्राइक है कि आपको सब थो थो लेकि समझा दू अब आपको प्राक्टि करो पढ़ाई करो खुस रहां मले करो बावाबाई